नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है knowledge villa official YouTube channel पर। तो जैसा कि आप सभी को पता है कि हमारे एमपी जीएस की क्लास लगातार चल रही है और कल हमने इसी से संबंधित पहला टॉपिक पढ़ा हुआ था जिसका नाम था मध्य प्रदेश का गठन। तो इससे संबंधित हमने बहुत सारी जानकारियां कल पढ़ी हुई थी। अगर आप लोगों ने अभी तक वो जानकारियां नहीं पढ़ी हुई है और वो जानकारियां आप तभी पढ़ोगे जब हमारा पहला वीडियो आप देखोगे, तो पहले जाइए चैनल में, पहला वीडियो हमारा देखिए और अगर वो आपको वीडियो नहीं मिल रहा है तो उसकी लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में हम डाल देंगे, तो आप यहाँ से उस वीडियो को देख लेना। क्योंकि जब तक आप पहला वीडियो नहीं देखोगे, पहला लेक्चर नहीं देखोगे, आपको दूसरा लेक्चर समझ में नहीं आएगा, क्योंकि चीजें वहीं से जुड़ी रहती हैं। हम वहीं से शुरुआत करेंगे जहां हमने कल खत्म किया था, ठीक है ना। एक दूसरे से रिलेट रहती हैं चीजें। तो हम प्रारंभ करते हैं अपना लेक्चर और देखते हैं कि मध्य प्रदेश से संबंधित जो सारी चीजें हमने कल पढ़ी हुई थी उससे आगे हमें बढ़ना है। तो हम पहले दो मिनट में रिवाइज करते हैं कि हमने कल क्या पढ़ा हुआ था। तो हमने कल पढ़ा हुआ था कि मध्य प्रदेश का गठन किस प्रकार से हुआ था। मध्य प्रदेश का गठन किस प्रकार से हुआ था, उसके लिए हमने चार चरण निर्धारित किए थे। उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व का मध्य प्रदेश, उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छप्पन के मध्य का मध्य प्रदेश, उन्नीस सौ छप्पन से वर्ष दो हज़ार के मध्य का मध्य प्रदेश और दो हज़ार से वर्तमान तक का मध्य प्रदेश। हमने चार चरण निर्धारित किए हुए थे मध्य प्रदेश के गठन से संबंधित। उन चार चरणों में से हमने दो चरण को पढ़ लिया था। उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व की कहानी हमने पढ़ी हुई थी कल, उसको हमने विधिवत तरीके से देखा हुआ था कि उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व मध्य प्रदेश की क्या स्थिति थी। मध्य प्रदेश पूरी तरीके से रियासतों में विभाजित था, कई प्रकार की रियासतें मध्य प्रदेश में विद्यमान थीं, ठीक है। मध्य प्रदेश में अगर हम बात करें प्रमुख रियासतों की तो इंदौर रियासत थी जहां पर होलकर वंश काबिज था, ग्वालियर रियासत थी जहां पर सिंधिया वंश काबिज था, भोपाल में नवाबों का शासन था, Bundelkhand, Baghelkhand, Chhattisgarh, Dandakaranya, central province and Berar प्रांत हुआ करता था जो एक ब्रिटिश प्रांत था। उसके अलावा विदर्भ वाला क्षेत्र था, ठीक है, जो महाराष्ट्र वाला एरिया हुआ करता था। इस तरीके से पूरे मध्य प्रदेश में रियासतें काबिज थी। तो उन्नीस सौ सैंतालीस से पूर्व की स्थिति ये मध्य प्रदेश की रही और सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार प्रांत का गठन दो नवंबर अठारह सौ इकसठ को किया गया था। बरार प्रांत जो उसमें जुड़ा रहता है इसका गठन अलग से किया गया था, हैदराबाद से पृथक करके किया गया था और इसका गठन जो किया गया था उन्नीस सौ छत्तीस में किया गया था। इसको हम संयुक्त रूप से सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार प्रांत बोल देते हैं।
जो कि एक ब्रिटिश प्रांत था। इस प्रकार से मध्य प्रदेश या भारत आजाद होता है पंद्रह अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, और उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद क्या होता है कि कहानी परिवर्तित होती है। हम एक भारत संघ, एक राष्ट्र का निर्माण करने के लिए जाते हैं और राष्ट्र के निर्माण के लिए हमें राज्यों को संयुक्त करना होता है जो कि एक रियासतों में बटे हुए थे। उन रियासतों को एकत्रित करके हमें एक राज्य का निर्माण करना होता है। इसी प्रकार से मध्य प्रदेश भी रियासतों में बटा हुआ था। मध्य प्रदेश को भी रियासतें जितनी बटी हुई थी उनको संयुक्त करके हमें एक राज्य का निर्माण करना था। तो हम उन्नीस सौ सैंतालीस से उन्नीस सौ छप्पन तक इसी में लगे रहे। तो हमने सबसे पहले क्या किया कि भारत जो है चार भागों में बांटा गया, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी में बांटा गया। पार्ट ए में उन रियासतों को रखा गया जो ब्रिटिश हुकूमत में थी या अंग्रेजों के संरक्षण में रियासतें थी। जैसे मध्य प्रदेश की एक रियासत प्रमुख रूप से जो प्रांत ही था जिसका निर्माण अंग्रेजों के द्वारा किया गया था, जिसका नाम था सेंट्रल प्रोविंस एंड बरार प्रांत, एक ब्रिटिश प्रांत था। इसको हमने किसमें रखा? पार्ट ए में रख दिया। ठीक है, इसके अलावा पार्ट ए की और काफी सारी रियासतें थी। ठीक है, इसको हमने मध्य प्रांत नाम दिया। इसकी राजधानी नागपुर बनाई गई। इसमें कुल रियासतों को जो शामिल किया गया पंद्रह रियासतें शामिल की गई। ठीक है, इसके मुख्यमंत्री जो बनाए गए रविशंकर शुक्ल बनाए गए और राज्यपाल जो बनाए गए डॉक्टर राघवेंद्र बनाए राव बनाए गए। ये कहानी पार्ट ए की हम लोगों ने तैयार कर दी थी। ठीक है, पार्ट बी में क्या किया गया, बड़ी बड़ी रियासतों को रखा गया। इंदौर और ग्वालियर जैसी बड़ी रियासतें और इसकी छोटी छोटी रियासतों को हमने इसमें सम्मिलित कर लिया। ठीक है, कुल रियासतों की जो संख्या हुई, कुल रियासतों की संख्या इसमें हमें पच्चीस दिखाई देती है। इसकी दो राजधानी दो राजधानियां बनाई गई, इंदौर और ग्वालियर, दो राजधानियां बनाई गई इसकी। इसके मुख्यमंत्री बनाए गए लीलाधर सेठ जोशी और राज्यपाल बनाए गए तखतमल जैन। इस प्रकार हमने कहानी रच दी पार्ट बी की। पार्ट सी में क्या किया गया, बुंदेलखंड और बघेलखंड को मिलाकर विंध्य प्रांत का गठन किया उन्नीस सौ अड़तालीस में और उन्नीस सौ पचास में इसे पार्ट सी में शामिल किया गया। इसकी कुल रियासतों की संख्या जो थी अड़तीस थी। पार्ट बी की यानी कुल रियासतों की संख्या कितनी थी, पार्ट सी की अड़तीस रियासतों रियासत थी। और इसकी जो राजधानी बनाई गई, राजधानी रीवा बनाई गई। नाम क्या था, विंध्य प्रांत था। उन्नीस सौ बावन में इसमें चुनाव हुए और चुनाव के दौरान, चुनाव के बाद जो इसमें मुख्यमंत्री बने वो बने शंभूनाथ शुक्ल। शंभूनाथ शुक्ल इसके मुख्यमंत्री बने पार्ट सी के। तो ये पूरी की पूरी कहानी थी पार्ट सी की।
भोपाल एक स्वतंत्र स्टेट बना हुआ था और यह भारत संघ में विलय के पक्ष में नहीं था। इसके जो अंतिम नवाब थे नवाब हमीदुल्ला खान, ये अंतिम नवाब थे इसके। तो काफी आंदोलन हुए, विद्रोह हुए इनके खिलाफ और कहा गया कि आपको भोपाल को जो है भारत संघ में विलय करना ही पड़ेगा। तो अंततः एक जून उन्नीस सौ उनचास में भोपाल को भारत संघ में विलय किया गया और इसे पार्ट सी के अंतर्गत सम्मिलित किया गया और इसके जो मुख्यमंत्री बनाए गए शंकर दयाल शर्मा बनाए गए। इस प्रकार से हमने मध्य प्रदेश को, संपूर्ण मध्य प्रदेश को तीन पार्ट्स में डिवाइड कर दिया, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी में डिवाइड कर दिया। पूरी रियासतों को हमने इसी में रख दिया। ये कहानी हम कल पूरी विस्तार से पढ़ चुके थे विद मैपिंग के साथ में। अब इसके आगे की कहानी भी हमने पढ़ ली थी कि भाई अब हमें एक राज्य का गठन करना था, तो पहले सबसे पहले राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया उन्नीस सौ तिरपन में किया गया। उन्नीस सौ तिरपन में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किया गया। किसकी अध्यक्षता में किया गया? तो फजल अली की अध्यक्षता में किया गया। किसकी अध्यक्षता में? फजल अली। फजल अली की अध्यक्षता में राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन उन्नीस सौ तिरपन में किया गया। इसने अपनी अनुशंसा अनुशंसा उन्नीस सौ पचपन में दी। कब दी? उन्नीस सौ पचपन में। राज्य पुनर्गठन आयोग जो फजल अली की अध्यक्षता में गठित किया गया, इसके दो सदस्य और थे, हृदयनाथ कुंजरू और के एम पणिक्कर। इसने अपनी अनुशंसाएं उन्नीस सौ पचपन में दी और इसकी अनुशंसा पर मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया। कब किया गया? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया। अब एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन होना था, लेकिन उससे पहले इस आयोग ने जो पार्ट बने थे, पार्ट ए, पार्ट बी और पार्ट सी, उनका उनमें कुछ परिवर्तन किया। और वो परिवर्तन क्या किया? पार्ट ए में उन्होंने परिवर्तन किया कि पार्ट ए के मराठी भाषी आठ जिले जो थे वो हमने महाराष्ट्र राज्य को सौंप दिए, ठीक है, और शेष पार्ट ए को हमने मध्य प्रदेश में मिला लिया। पार्ट बी में परिवर्तन किया। पहला परिवर्तन मंदसौर जिले की सुनेल टप्पा भानपुरा तहसील था और उसका गांव था एक सुनेल टप्पा, उसको हमने सौंप दिया राजस्थान राज्य को, और राजस्थान के कोटा जिले की सिनोजा तहसील को हमने मिला लिया मध्य प्रदेश के विदिशा जिले में। इस प्रकार से पार्ट बी में हमने दो परिवर्तन किए और संपूर्ण पार्ट बी को हमने मध्य प्रदेश में मिला लिया और एक राज्य का गठन किया जिसका नाम था मध्य प्रदेश। इस प्रकार से मध्य प्रदेश की स्थापना हुई। अब इसके आगे की कहानी हमें पढ़ना है, ठीक है, तो इसके आगे की कहानी पढ़ते हैं, उससे पहले मैं मैप बनाऊंगा, ठीक है। एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन होता है, ठीक है।
एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन। ये है वर्तमान का मध्य प्रदेश। लेकिन उस समय चूंकि महाराष्ट्र वाला एरिया तो हमने महाराष्ट्र राज्य को सौंप दिया था, लेकिन अभी भी छत्तीसगढ़ वाला एरिया जो था इसमें सम्मिलित था। किसमें? मध्य प्रदेश में सम्मिलित था। ठीक है, छत्तीसगढ़ वाला एरिया कहां था? मध्य प्रदेश में सम्मिलित था। ये कब की बात है? एक नवंबर एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन की बात है। ठीक है, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश की कुछ ऐसी स्थलाकृति थी। तो सबसे पहली बात आती है कि भाई जब ये मध्य प्रदेश का हमने गठन किया एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को, उस समय इसमें कितने जिले थे और कितने संभाग थे, ये पहली बात आती है। ठीक है, तब हमें कहानी पता चलती है कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश में तैतालीस जिले थे। कितने जिले थे? तैतालीस जिले, यानी तैतालीस जिलों को मिलाकर मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया था। कब? एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। संभाग की बात की जाए, अगर संभागों की बात की जाए तो संभाग में कंफ्यूजन रहती है बहुत लोगों को, क्योंकि अलग अलग किताबों में अलग अलग तरीके से बताया गया है। आपको कहीं कहीं संभागों की संख्या आठ मिल जाएगी और कहीं कहीं सात मिल जाएगी। ठीक है, उन्नीस सौ छप्पन में कहीं कहीं आपको मिल जाएगा कि आठ संभागों के साथ मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया, कहीं कहीं आपको मिलेगा सात संभागों के साथ मध्य प्रदेश राज्य का गठन किया गया। वो कंफ्यूजन तब होती है क्योंकि छत्तीसगढ़ के दो संभाग तो उन्नीस सौ छप्पन में बन चुके थे, लेकिन एक संभाग जो बस्तर संभाग था, जिसको बाद में जब एक नवंबर एक नवंबर दो हज़ार को विभाजन हुआ वो चला गया छत्तीसगढ़ राज्य में, तो बस्तर संभाग का उल्लेख किया जाता है कि बस्तर संभाग कब बना, उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में। लेकिन कई किताबों में जब हम बस्तर संभाग की बात करते हैं उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में, तब इसकी संख्या सात हो जाती है, और जब बस्तर संभाग की बात हम उन्नीस सौ छप्पन में कर लेते हैं तब इसकी संख्या कितनी हो जाती है, आठ हो जाती है। तो इसको विशेष रूप से ध्यान रखना है कि एक नवंबर जब उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का गठन हुआ उस समय आठ संभाग थे, जब बस्तर का निर्माण उन्नीस सौ छप्पन में हो चुका था। लेकिन जब सात संभाग होते हैं तब बस्तर का निर्माण उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में होता है। ये विभिन्न प्रकार की किताबों में लिखा रखा हुआ है। अगर आप एक किताब पढ़ते हैं तब आप सिर्फ आठ संभाग को सही मानोगे, ठीक है, या सात संभाग को सही मानोगे। लेकिन आप विभिन्न प्रकार की जब किताबें पढ़ते हैं, कई राइटर्स की किताब पढ़ते हैं या मध्य प्रदेश की जो ऑथेंटिक किताब है उसको पढ़ते हैं, तब आपको इस प्रकार की त्रुटियां मिलती हैं, तो वो आपको यहाँ पर सॉल्व कराई जाएंगी। मैंने आपको बता दिया है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है आपको, ठीक है।
तो इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं हम। आठ संभाग याद रखना या सात संभाग याद रखना, आठ में कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। आठ संभाग तब होंगे जब बस्तर को हम सम्मिलित कर लेंगे, ठीक है, और सात तब होंगे जब हम बस्तर को हटा देंगे और बस्तर का निर्माण करेंगे उन्नीस सौ अस्सी इक्यासी में। जिले याद रखना है कि उन्नीस सौ छप्पन में जब मध्य प्रदेश का निर्माण हुआ तब जिलों की संख्या कितनी थी? तैतालीस थी, ठीक है। अब आगे की कहानी पढ़ते हैं कि आगे कौन कौन सी चीजें हुई। तो उस समय एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को मध्य प्रदेश का जब गठन गठन हुआ उस समय मध्य प्रदेश का जो क्षेत्रफल था वो था चार लाख तैतालीस हजार चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर। मध्य प्रदेश का क्षेत्रफल कितना था? चार लाख तैतालीस हजार चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर, एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ, जो संपूर्ण भारत के कुल क्षेत्रफल का तेरह दशमलव छह प्रतिशत था। जो संपूर्ण भारत के कुल क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत था? तेरह दशमलव छह प्रतिशत था। उस समय मध्य प्रदेश की उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई थी, कुछ इस प्रकार से हम देखेंगे, उत्तर से दक्षिण की लंबाई वो थी नौ सौ छियानवे किलोमीटर। कितनी थी? नौ सौ छियानवे किलोमीटर। ये ध्यान रखना, ये कब का आंकड़ा है? उन्नीस सौ छप्पन का आंकड़ा है, बहुत पुराना आंकड़ा है, मैं आपको बता रहा हूं। मध्य प्रदेश की एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में उत्तर से दक्षिण की जो लंबाई थी, ये है अपना उत्तर मध्य प्रदेश का, ठीक है, ये है दक्षिण। उत्तर से दक्षिण की लंबाई कितनी थी? नौ सौ छियानवे किलोमीटर। लेकिन यही अगर बात करें हम लोग कि पश्चिम से पूर्व की लंबाई कितनी थी, पश्चिम से पूर्व की लंबाई कितनी थी, तो पश्चिम से पूर्व की लंबाई आ जाती है हमारी इसमें ग्यारह सौ सत्ताईस किलोमीटर। कितनी? ग्यारह सौ सत्ताईस किलोमीटर। तो उत्तर से दक्षिण की लंबाई नौ सौ छियानवे किलोमीटर, पश्चिम से पूर्व की लंबाई ग्यारह सौ सत्ताईस किलोमीटर। कुल क्षेत्रफल कितना था? चार लाख तैतालीस हजार चार सौ छियालीस वर्ग किलोमीटर, जो संपूर्ण भारत के कुल क्षेत्रफल का तेरह दशमलव छह प्रतिशत था उस समय। अभी हम वर्तमान की अगर बात करें तो वर्तमान में मध्य प्रदेश में मध्य प्रदेश की जो सीमा है पांच राज्यों को स्पर्श करती है, लेकिन एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को इसकी सीमा सात राज्यों को स्पर्श करती थी। यानी मध्य प्रदेश की जो सीमा थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को कितने राज्यों को स्पर्श करती थी? सात राज्यों को। अभी के जो प्रेजेंट के जो पांच राज्य हैं उनमें से चार राज्य आपको याद करना है, वो तब भी थे और अब भी है, ठीक है। कौन कौन से?
पहला उत्तर प्रदेश, ठीक है, दूसरा राजस्थान, तीसरा गुजरात, चौथा महाराष्ट्र। ठीक है, ये जो चार राज्य हैं ये उन्नीस सौ छप्पन में भी थे और वर्तमान में भी मध्य प्रदेश की सीमा को स्पर्श करते हैं। ये है अपना छत्तीसगढ़, ठीक है, ये है अपना छत्तीसगढ़। ये छत्तीसगढ़ जो है उन्नीस सौ छप्पन में विभाजित नहीं हुआ था, एक अलग राज्य नहीं बना था, मध्य प्रदेश में ही शामिल था, तो इसको हम काउंट उन्नीस सौ छप्पन में नहीं करेंगे। इसके अलावा जो राज्य थी, पहला बिहार, कौन? बिहार, ठीक है, दूसरा उड़ीसा और तीसरा था आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, ठीक है। तो इस प्रकार से मध्य प्रदेश की जो सीमा थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन से लगाकर वर्ष दो हज़ार तक सात राज्यों को स्पर्श करती थी। मध्य प्रदेश की सीमा कितने राज्यों को स्पर्श करती थी? सात राज्यों को स्पर्श करती थी। और क्षेत्रफल के आधार पर मध्य प्रदेश भारत का सबसे बड़ा राज्य था। क्षेत्रफल के आधार पर मध्य प्रदेश भारत का किस नंबर का राज्य था? सबसे बड़ा राज्य था। वर्तमान में छत्तीसगढ़ के विभाजित, छत्तीसगढ़ के एक नए राज्य बनने के पश्चात मध्य प्रदेश जो है दूसरे नंबर पर है और पहले नंबर पर सबसे बड़ा राज्य कौन है? राजस्थान है। ठीक है, क्षेत्रफल के आधार पर बात कर रहे हैं हम। अब यही बात हम वर्तमान की अगर कर लें, ठीक है, ये तो हमने भाई उन्नीस सौ छप्पन की कर ली, और वर्तमान की अगर करें कि वर्तमान में वर्तमान में इसमें जो इसकी उत्तर से दक्षिण की लंबाई है कितनी है, पश्चिम से पूर्व की लंबाई कितनी है और क्षेत्रफल कितना है। तो वर्तमान में इसकी जो उत्तर से दक्षिण की लंबाई है वो है छह सौ पांच किलोमीटर। वर्तमान की कितनी है? छह सौ पांच, ध्यान रखना। पश्चिम से पूर्व की कितनी है? आठ सौ सत्तर किलोमीटर, ठीक है। और कुल क्षेत्रफल कितना है? तीन लाख आठ हजार दो सौ बावन किलोमीटर वर्ग किलोमीटर, जो संपूर्ण भारत के कुल क्षेत्रफल का नौ दशमलव तीन आठ प्रतिशत है। ठीक है, ये है वर्तमान की कहानी मध्य प्रदेश की। ठीक है, और वर्तमान में जो सीमा लगती है वो लगती है पांच राज्यों से, छत्तीसगढ़, यू पी, राजस्थान, गुजरात और महाराष्ट्र। इन चार पांच राज्यों से मध्य प्रदेश की सीमा लगती है। ठीक है, यहीं पर और एक बात कर लेते हैं, एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यहाँ पर विधानसभा सीटें, लोकसभा सीटें, राज्यसभा सीटों की भी चर्चा कर लेते हैं हम, क्योंकि वर्ष दो हज़ार के पूर्व इनकी कहानी कुछ और थी और वर्ष दो हज़ार के बाद की इनकी कहानी कुछ और हो गई है। ठीक है, तो हम दो मिनट में उसकी भी चर्चा कर लेते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है, तो आप ध्यान से बिल्कुल देखना, क्योंकि एमपीपीएससी का एग्जाम बहुत नजदीक है, हो सकता है कि आपसे इससे प्रश्न पूछ लिया जाए, आपका क्विक रिवीजन भी हो जाएगा एक हिसाब से। ठीक है, तो हम पहले सबसे पहले बात करते हैं विधानसभा सीटों की। विधानसभा सीटें, ये विधानसभा सीटें मध्य प्रदेश की हैं, ठीक है, इनकी चर्चा हम करेंगे। लोकसभा सीट, इनकी भी चर्चा करेंगे हम, ठीक है, मध्य प्रदेश से संबंधित। और राज्यसभा सीटें, राज्यसभा सीटें, ठीक है। अगर हम बात करें कि जो मध्य विधानसभा की जो सीटें थी एक नवंबर वर्ष दो हज़ार के पूर्व, यानी जब दो हज़ार में मध्य प्रदेश का विभाजन हो गया, एक नवंबर दो हज़ार के पूर्व, यानी उन्नीस सौ दो हज़ार के पूर्व की बात करें, दो हज़ार के पूर्व, ठीक है, तो दो हज़ार के पूर्व मध्य प्रदेश की विधानसभा सीटों की संख्या जो थी वो थी तीन सौ बीस, ठीक है। दो हज़ार के पूर्व मध्य प्रदेश की विधानसभा सीटें कितनी थी? तीन सौ बीस। और वर्तमान में कितनी है? वर्तमान में वर्तमान में है दो सौ तीस। दो सौ तीस प्लस वन का जो आंकड़ा था वो अब समाप्त कर दिया गया है, इसको हमने समाप्त कर दिया है, ठीक है। कब किया? दो हज़ार उन्नीस में, ठीक है। एक सौ चारवें संविधान संशोधन के आधार पर जो एंग्लो इंडियन का प्रावधान था उसको हमने क्या कर दिया? समाप्त कर दिया। अब विधानसभा, वर्तमान विधानसभा की जो सीटों की संख्या है वो कितनी है? दो हज़ार दो सौ तीस है, ठीक है। लोकसभा सीटों की बात करते हैं तो दो हज़ार पूर्व की जो लोकसभा सीटें थी उनकी संख्या थी चालीस, वर्तमान में जो लोकसभा सीटें हैं उनकी संख्या कितनी है? नौ, ठीक है। ये वर्तमान की लोकसभा सीटें हैं। और राज्यसभा सीटों की अगर बात करें तो राज्यसभा सीटों की जो संख्या है दो हज़ार के पूर्व की अगर बात करें तो इनकी संख्या सोलह थी और वर्तमान में कितनी है? ग्यारह। ये अपनी विधानसभा, लोकसभा और राज्यसभा की सीटें हैं वर्ष दो हज़ार के पहले और दो हज़ार के बाद। तो ये कुछ सामान्य सी जानकारी थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ। अब हम अभी हमने एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन के बाद की कहानी नहीं पढ़ी हुई, अब हम यहां से पढ़ेंगे। जैसा कि आपने पता है आपको कि एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को जब मध्य प्रदेश का गठन हुआ उस समय कितने जिले बनाए गए थे? तैंतालीस जिले बनाए गए थे, ठीक है। तो तैंतालीस जिलों से किस प्रकार से संख्या बढ़ती है, कौन कब जिला बनाया जाता है, उसका क्रम हम पढ़ेंगे अगली क्लास में। फिलहाल आज के लिए इतना ही काफी है। तो उम्मीद है कि आपको इससे पहले की वीडियो पसंद आई होगी और आपने जरूर उसको देखा होगा, और उसके आगे की कहानी ये वाली है। तो अगर आपने उस वीडियो को नहीं देखा है तो सबसे पहले उस वीडियो को देखें। और हमारी लगातार जो है हिस्ट्री की क्लास ऑनलाइन चल रही है, लाइव चल रही है, तो आप सभी से निवेदन है कि उस लाइव क्लास में भी जुड़े। बहुत शानदार सर पढ़ा रहे हैं, आपको निश्चित रूप से फायदा ही होगा उस क्लास से, और इसको भी देखते जाएं। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए अलविदा। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।